नमस्कार। काफी है। कविता लिखने के लिए किसी साधना अथवा तपस्या की ज़रूरत नहीं। कविता लिखने के लिए किसी साधना अथवा तपस्या की ज़रूरत नहीं। आपका समाज काफी है कविता का विषय बनने के लिए। नदी अथवा समुद्र के किनारे बैठकर समुद्री लहरों को देखने की ज़रूरत नहीं। आपका समाज और राष्ट्र काफी है कविता का विषय बनने के लिए। किसी पहाड़ पर जाकर या एवरेस्ट की चोटी पर बैठकर रमणियों से लिप्त होकर आकाश के तारों को गिनने अथवा निहारने की ज़रूरत नहीं। आपके समाज की औरतों का दर्द काफी है कविता बनने के लिए। किसी जंगल में जाकर एकांत में सोचने की ज़रूरत नहीं। आपके समाज के शोषित बच्चों का दर्द काफी है कविता का विषय बनने के लिए। घर के किसी कोने में बैठकर अंधेरे में सोचने विचारने वो कॉपी बर्बाद करने की ज़रूरत नहीं। आपके समाज की विषमता वाली सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक अन्याय काफी है आपकी कविता का विषय बनने के लिए। किसी स्त्री की देह का वर्णन या फिर पुरुष के सौंदर्य वर्णन की आवश्यकता नहीं। हमारे समाज के कमज़ोर तबके की आह काफी है आपकी कविता का विषय बनने के लिए। आपकी कविता का विषय दागदार खादी को बनाने की ज़रूरत नहीं। खुद को खाक करने वाले, खाकी पहनने वाले जवान का ओज काफी है आपकी कविता का विषय बनने के लिए। हमारी सामाजिक बुराइयां काफी हैं हमारी कविताओं की विषय वस्तु बनने के लिए। यदि यह सब देखने सुनने में तुम्हारी आँख और कान सक्षम नहीं तो अपने राष्ट्र पर गौरव करने वाले विषय ही काफी हैं आपकी कविता का विषय बनने के लिए।